बॉलिवुट में नेपोटिस्म का मुद्दा दिनों दिन गर्माता चा रहा है अब तक कई स्टार्स इस मुद्दे पर अपनी आवाज उठा चुके हैं वहीं अब महिश भट की बेटी और अक्ट्रेस पूजा भट ने भी नेपोटिस्म पर अपनी आवाज उठाई और अपने पापा महिश भट पर लग रहे आरोपों को लेकर भी सफाई दी साथ ही अक्ट्रेस कंगना रनाट को भी नेपोटिस्म के मुद्दे में घसीटा और कहा कि कंगना को विशेश फिल्म्स ने ही गैंक्स्टर फिल्म से लौंच किया था मैश भट की वज़े से ही उन्हें बॉलिवुड में कदम रखने का मौका मिला अब इन सब बातों के बाद कंगना कहां चुब बैठने वाली थी उन्होंने पूजा को मूँ तोड जवाब दिया है और उनकी सरेयाम धज्जिया उणाई है कंगना ने ट्विट किया और कहा कि मुकेश भट को फ्री में काम कराना अच्छा लगता है वो किसी को पे करना पसंद नहीं करते टैलेंटिड एक्टर्स को फ्री में लाकर काम करवाना कई स्टूडियोज करते हैं लेकिन इससे तुम्हारे पापा महेश भट को चपल फेकने का लाइसेंस नहीं मिलता ना ही उससे पागल बताने का और अपमान करने का इतना ही नहीं कंगना ने मौके पर चौका मारते हुए महेश भट को फिर से सुशान्त और रिया के रिलेशन्शिप को लेकर घेर लिया कंगना ने पूजा भट से कहा कि महेश भट सुशान्त और रिया के रिलेशन्शिप में इतना इंटरस्टेड क्यों थे क्यों उन्होंने सुशान्त की सुसाइट को लेकर पहले ही अनौंस कर दिया था ये कुछ सवाल है जो तुम्हें अपने पापा से पूछने चाहिए कंगना ने बड़े ही कड़क अंदाज में पूजा भट और महेश भट की धज्या उड़ा कर रखती अब देखना ये होगा कि कंगना और पूजा भट के भी शुरू हुआ ये कोल्ड वार कहां तक जाता है क्या पूजा भट भी अब कंगना पर पलट वार करेंगी लेट सी आगे क्या होता है तब तक के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में अपने रियाक्शन्स जरूर शेर करें और हमारे चानल बॉलीपीप्स को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि बॉलीवोड और एंटरेन्मेंट से जुड़ी लेटिस्ट अप्डेट्स आप तक पहुंचती रहे